आज का हमारा टॉपिक है कंसोलीडेट का उप्योग करके हम अलग अलग रखे गए डाटा को एक जगा कलेक्ट कर सकते हैं उससे इच्छानुसार परिणाम प्राप्ट कर सकते हैं तो पहले हमें खाली सीट लेंगे और जो हमारे पास पहले से डेटा मौझूद है उससे कलेक्ट करके एक दूसरे से कनेक्ट करेंगे तो करके देखते हैं यहां पर है कंसोलिडेट और कंसोलिडेट पर क्लिक किये तो पहले यहां हमारा दिया हुआ है आइटम और यहां पर है क्वांटिटी तो आइटम और क्वांटिटी में क्या है कि आइटम रिपीटेड है क्वांटिटी अलग अलग है तो पटना है फिर यहां दिया है देल ही देली में जब हम देख रहे हैं तो देली में भी वही है आइटम भादी सारा सेम है जैसे कंप्यूटर, सीप्यू, कीबोर्ड और माउस और लेकिन क्वांटिटी यहां पर बदली हुई है फिर उसी तरसे आगरा की भी वही इस्तिती है तो अब हम क्या करेंगे कि आइड फर्स्ट हम यहां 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 कंसोलिडिट का जो बॉक्स है हमारा इसमें दिया हुआ है कि रेफरेंस क्या है कहां से हम डाटा लेंगे उसके बारे में है इसको अभी हटा लेना है पहले हमें करना क्या होगा seat खाली seat लेनी होगी और इसको हम थोड़ा जूम कर दे यहां तो पहले पटना में हम गए सॉरी Consolidate में गए पटना में गए और यहां से हमने data को चुन लिया फिर add कर दिये इसके बाद दिली में गए और यह जो मर्क है वो दीख रहा है मतलब यह कि selected है फिर हम यहां से add कर दिये फिर आगरा में गए और आगरा के भी data को यहां add कर दिये इसके बाद finally हमको करना है use label in तो top row हमें चाहिए left column चाहिए ok कर देंगे तो यहां पर यह हमारा detail दिखा रहा है कि हमारी quantity कितनी है तो अब हम इसको क्या करेंगे कि यदि हम इसका average निकालना चाहते हैं तो वो निकाल सकते हैं consolidate में जाएंगे और average पर click करेंगे और यहां ok कर देंगे तो यहां average निकाल दिया और यदि हम चाहते हैं कि maximum कितनी वस्तुएं भी की तो यह maximum वस्तुओं को बता रहा है तो इस तरह से हम consolidate से related work कर सकते हैं इसके लिए हमने किया क्या था कि पहले हम अलग अलग जगहों पे data रखे हुए थे उसके बाद एक नई seat खोले इसके बाद हमने क्या किया कि consolidate में गया और यहां एक जगह पे जाके उस data को हमने collect कर लिया फिर दूसरे जगह पे गए वहां से भी collect कर लिये तीसरे जगह पे गए वहां से भी collect कर लिये फिर हमने label को click करके ok कर दिया तो यह सारा data हमारा यहां आ गया तो इस तरह से हम इस काम को कर सकते हैं